हेलो एवरीवन, आज की वीडियो areca palm plant के बारे में है। Areca palm plant good luck plant भी है और ये बेस्ट एयर प्यूरीफायर का काम भी करता है। इस प्लांट को हम इंडोर भी लगा सकते हैं और आउटडोर भी लगा सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि हमारा areca palm का प्लांट सूखने लग जाता है, इसकी पत्तियाँ पीली पड़ जाती हैं और जो प्लांट है वो अच्छे से ग्रोथ नहीं करता है। तो ऐसे में हमें अपने प्लांट की किस तरह से केयर करनी चाहिए, उसी के ऊपर आज की वीडियो है। ये जो areca palm का प्लांट है, इसकी जो पत्तियों की टिप है वो सूख रही है और नीचे से भी इस प्लांट की कुछ जो ब्रांचेज है वो सूख रही है। यहाँ पे देखिए, तो जब प्लांट ऐसा हो जाए, सूखने लग जाए और उसकी पत्तियाँ भी पीली पड़ने लग जाए तो हमें कुछ काम प्लांट के ऊपर करने हैं। सबसे पहले तो हमने इसकी जो पीली हुई पत्तियाँ हैं उनको ट्रिम कर देना है, काट देना है। यहाँ पे मैंने पूरी ब्रांच की जो मुरझाई हुई और पीली पत्तियाँ थी वो निकाल दी है। इस तरह से ट्रिम कर देना है, जो सूखी हुई पत्तियाँ हैं उनको काट के अलग कर देना है। areca palm तभी अच्छा लगता है जब ये दिखने में पूरा हरा भरा हो और हेल्दी प्लांट हो। तो हमने प्लांट की ट्रिमिंग कर दी है। अब हमने इसके जितने भी डेड ब्रांचेज हैं उनको निकाल देना है। जैसे कोई ब्रांच सूख जाती है तो उसके ऊपर जितनी भी पत्तियां होती हैं वो भी सारी की सारी सूख जाती हैं और उनके नीचे जो उस ब्रांचेज का थोड़ा सा तना रह जाता है नीचे सूखा हुआ, उसको भी निकाल देना। जैसे यहाँ पे है, ये पूरी की पूरी ब्रांच जो है सूख चुकी है, तो इस तरह से जो रह जाता है इसका तना जैसा, इसको भी निकाल देना है। इसमें न्यू ग्रोथ नहीं होती है। इसके बाद अब हमने अपने गमले की जो मिट्टी है इसकी हल्की गुड़ाई करनी है। गुड़ाई करने से गमले की जो मिट्टी है वो वेल ड्रेन बनती है और जब भी हम अपने प्लांट में कोई भी फर्टिलाइज़र डालते हैं तो प्लांट की जड़ें उसको आसानी से एब्जॉर्ब कर लेती है। गमले की मिट्टी जितनी वेल ड्रेन होगी, भुरभुरी होगी, प्लांट उतनी अच्छे से ग्रोथ करेगा। यहाँ पे देखिए पूरे के पूरे गमले की जो मिट्टी है पूरी वेल ड्रेन है, भुरभुरी है। अब हमने अपने areca palm plant में फर्टिलाइज़र डालना है। तो इसमें हम दो तरह का फर्टिलाइज़र डालेंगे जो इसकी पत्तियों को लश ग्रीन बनाएगा। तो सबसे पहले जो फर्टिलाइज़र हमने इसमें डालना है वो है वर्मी कंपोस्ट। एक कटोरी वर्मी कंपोस्ट यहाँ पे ले लिया है। इसकी जगह गाय के गोबर की पुरानी खाद भी ले सकते हैं। गाय के गोबर की जो पुरानी खाद है लगभग एक डेढ़ साल पुरानी हो। इसके साथ ही जो सेकंड फर्टिलाइज़र हमने डालना है वो है एप्सम सॉल्ट। एप्सम सॉल्ट का एक चम्मच हमने गमले की मिट्टी में डाल देना है। एप्सम सॉल्ट को डालने से हमारे जो areca palm है इसकी पत्तियां लश ग्रीन बनेंगी।
जब भी हमने प्लांट में फर्टिलाइज़र डालना हो तो प्लांट के चारों साइड से डालना है और इसके साथ ही हमने जब एप्सम सॉल्ट डालना है तो ऐसे डालना है कि जो गमले की जो मिट्टी है उसके साइड साइड में डालना है, इसकी जड़ों में एप्सम सॉल्ट नहीं डालना है। अब जैसे ही इसमें फर्टिलाइज़र भी डाल दिया, एप्सम सॉल्ट भी डाल दिया, अब इसकी जो मिट्टी है वो एक बराबर कर देनी है ऊपर से हमने। और पानी दूसरे दिन डालना है क्योंकि अभी इवनिंग का टाइम है तो इसमें जो पानी देना है वो मॉर्निंग के टाइम पे देना है। पानी उतना ही गमले की मिट्टी में डालना है जिससे कि हमारा जो फर्टिलाइज़र है वो ड्रेनेज होल से निकलना नहीं चाहिए। हल्के हल्के हाथों से कम कम पानी इसमें डालना है कि इसकी गमले की जो मिट्टी है उसमें मॉइस्चर बना रहे। areca palm की अच्छी ग्रोथ के लिए इसको हमें इंडोर रखना चाहिए किसी विंडो के पास, जहाँ की इसको ब्राइट लाइट मिलती रहे। areca palm के हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स भी है, ये हवा को भी शुद्ध करता है, हमारे लिए गुड लक प्लांट भी है। एक बात और है कि जैसे हम अपने areca palm की अच्छे से केयर करते हैं, उसमें अच्छे से फर्टिलाइज़र भी डालते हैं, फिर भी हमारे areca palm की जो पत्तियां हैं वो सूखने लग जाती हैं, प्लांट मुरझाने लगता है। तो ऐसा इसलिए भी होता है कि हमारा जो areca palm का प्लांट है वो पाँच से छः साल पुराना हो जाता है, जिस भी गमले में लगाया होता है तो उसकी रूट बाउंड हो जाती है, प्लांट बड़ा हो जाता है, गमला छोटा हो जाता है। तो ऐसे में हमें इसकी रिपोर्टिंग कर देनी चाहिए, बड़े गमले में इस प्लांट को शिफ्ट कर देना चाहिए। और जैसे ही यहाँ पे हमारे गमले में इसमें पाँच से छः प्लांट हो गए हैं, क्योंकि इसके छोटे-छोटे बेबी प्लांट भी इस गमले में उग आए हैं, तो हमें ऐसे में इनको डिवाइड कर देना चाहिए, इनको अलग-अलग करके अलग-अलग गमले में लगा देना चाहिए। अगर एक ही गमले में ज़्यादा प्लांट हो गए तब भी प्लांट अच्छे से सर्वाइव नहीं कर पाएगा। और इसके साथ ही इसमें ओवर वाटरिंग नहीं करनी है, ओवर वाटरिंग से भी इसकी पत्तियां पीली पड़ जाती हैं। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो में हमने areca palm के बारे में डिस्कस की।